सब्सक्राइब पॉइंट यहीं है कि आप एक प्रदेश के मुख्या है। लॉए नौडर मेंटेन करना आपका काम है। उससे ज्यादा आप किसी और चीज में इंट्रेस्टेड है। राहूल गांदी में बहुर इंट्रेस्टेड है। एक बात उमको बता ही है। एक राम चेकमानस का लाहिन यह देखने का चीज है हमने देखा है कि यह जगा पोस्टर हटा रहे हैं पिजेपी के लोग पोस्टर भार रहे हैं तो यह कौन लोग है कौन पोस्टर हटाए हैं मुझे इस बात की जन करें लिया एलाइन्स चुनाव सीट सेरिंग कहां पे जो है कौन सी पार्टी की सरकार है यह अपनी जगा पे इस यात्रा का उद्देश चुनावी नहीं है कि कह रहा हूं कि दुनिया की कोई ताकत अन्याय चाहे कितना भी ताक सब्तक्ति के साथ किसानों के साथ और जो बहुसंख्यक्कावाद उसकी भागीदारी सुनिश्चिड करके उसको यही यहाई दिख रहा है इन्याय को समात कर्किं कि आप जंगनना कराई है हर 10 साल में जंगनना होता था सरकार जंगनना करने को ताहर नहीं है डेटा रिलीज पुलिस और एड्मिनिस्ट्रेशन को कहना है उन्होंने कहा है कि हमने जो रूट दिया था यात्रा वह रूट फॉलो नहीं कर रही है आप लोग कह रहे हैं कि हमने रिटन में पहले पर्मिशन मांगी थी और उन्होंने पर्मिशन दी भी थी क्या इसका कोई प्रूफ है आप लोग के पास मैं कि वहां के एड्मिनिस्ट्रेशन की तरव से आपको पर्मिशन मिली थी सियात्रा के लिए देखिए पर्मिशन तो कई जगह मिलती है और अड्मिस्ट्रेटिव जो ताकत है उसका इस्तेमाल करके जो है दिया हुआ पर्मिशन किंसल किया जाता है इसमें पुलिस उनके कंट्रोल में है सारे अडिमिस्टेशन पोस्ट उनके हाथ में है तो वो टेक्निकल चीजों में बात को घुमा देते हैं एक बात बताईए यात्रा जिन लोगों के लिए हो रही है उनके बीच यात्रा जाएगी न इसका तो यह मतलम नहीं है न जैसे रिपब्ल परिठे़ट होगा रूट का क्या मतलब होता है हम लोगों के बीच जा रहे हैं लोगों से मिलने के लिए जा रहे हैं Austral από राजिस्थान जाना है तो हमको जैपूर का रूट ना देकर के हमको रेगिस्तान के लिए जैए घूमने के लिए जाए हर जगा कोशिस ये की जाती है जो मनिपूर इंफाल में क्या हुआ जो मेन ग्राउंड है जहां पे सब कारिकरम होते हैं प्रधान मंत्री जी के भी भाशन वहीं होते हैं जैसा के पपा के भी भाशन वहीं होते हैं सब वहीं होता है तो भाई हमारी यातरा का कारिकरम वहां क्यों नहीं हो सकता हम मनसा पे सवाल उठा रहे हैं, टेक्निकल बात नहीं कर रहे हैं, और पर्मिशन मिलता है, बिना पर्मिशन मिले हम यातरा की तैयारी कैसे करेंगे, ये एक तैय कारिकरम है, तैय कारिकरम के तहद ये यातरा हो रही है, ऐसा तो नहीं है कि हम लोग जो है सुबह उठे और मन क कि चलो आज यात्रा करते हैं एक जो है लोजिस्टिकल सपोर्ट की जरृत होती है यात्रा के साथ जो है लोग होते हैं यात्रा के साथ पार्टी के वर्कर होते हैं कारिकरता होते हैं नेता होते हैं उसके तयारी होती है अचानक से जो है परमीशन किंसिल कर दिया जाता है टेक्निकल चीजों पर नहीं जा रहे हैं। आपको जो है आजकल अमित साहजी का बिस्कुट बहुत अच्छा लग रहा है। तो दिल्ली में होते हैं। राहुल गांधी जनता के बीच में नहीं होते हैं। डरे हुए यह हैं। इसलिए जो है हर जगह राहुल गांधी को जाने से रोक रहे हैं। एक बात बताईए। एक तरफ तो निमंतरन दिया कि मंदिर आईए प्रधान मंतरी ने अपील किया कि आप जहां हैं वहीं के जो है निकट के मंदिर में आप चले जाएए और पूजा आर्चना कीजिए जहां यात्रा थी वहां के निकट के मंदिर में वो जाना चाहते थे उनको नहीं जाने दिया गया हमारे ही पार्टी के दूसरे जो है लीडर सांसाद MLA सब जा रहे हैं सिर्फ राहूल गांधी नहीं जा सकते हैं क्यों राहूल गांधी मंदिर नहीं जा सकते हैं राहूल गांधी लोगों से मिलने के लिए नहीं जा सकते हैं लाहूल गांधी जो है जिन लोगों के साथ अन्याय हो रहा है, उनके आंसू नहीं पोच सकते हैं, उनको गले नहीं लगा सकते हैं, उनका हाथ नहीं थाम सकते हैं, ये साप साप पता चल रहा है कि कौन डरे हुए हैं, हम नहीं डरे हुए हैं, वो हमारे संघर्स की जो ताकत है, जो इसकी ताशीर है, उससे ये घबराये बागबान के पास जाने से किसी इंसान को रोका जाएगा वह भी law and order का हवाला दे करके हरे भाई किसी को जब कोई आसरा कहीं नहीं मिलता है तो मंदिर में जगह मिलती है हम लोग एकजाम देने के लिए जाते थे किसी भी शहर में, जब कहीं कोई रहने का ठिकाना नहीं होता था, तो मंदिर के चबूतरे पे सो जाते थे, मंदिर तो सबसे सुरक्षित जगह है, वहाँ पे जो है, SP बुलेट प्रूफ जैकेट पहन करके आ रहे हैं, कौन डरा के लिए इस देश के आम आवाम को क्यों मजबूर किया जा रहा है, हम नहीं डरे हुए, वह डरे हुए हैं, और उनको हम कहते हैं, कि मट डरिये, कि इतना भी कोशिश किजिएगा, मन में डर रहेगा, चीफ मिनिस्टर होते हुए भी अगर ED से घवराते रहेगा, कि क्या पत कि उनके राज्ये से भारत जोडो न्यायात्रा निकली, लेकिन उनको इसके लिए इनफॉर्म नहीं किया गया भारत जोडो न्यायात्रा में, शामिल करने का कोई न्योता नहीं दिया गया, क्या कॉंग्रिस ने उनको इनफॉर्म या न्योता नहीं दिया? नहीं मुझे नहीं लगता है कि भारत जोरो न्याय यात्रा में जो है सब को ने उता दिया जा रहा है सब को जो भी लोग इस देश में महसूस करते हैं कि उनके साथ न्याय हो रहा है चाहें वो राजनितिक विक्ति हों, गयर राजनितिक विक्ति हों, किसी संगठन से जुरे हों या ना जुरे हों, विक्ति हों, समू हों, समुदाय हों, सब को जो है बुलाया गया है और इस बारे में आपको ज्यादा जानकारी हमारे जो पार्टी के सीनियर लीडर हैं वो दे प्रजाने नहीं देखिए चुनाव मैंने पहले ही कहा और हर बार हम लोग यह कह रहे हैं चुनाव इस देश में होते रहें रहते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि देश में चुनाव होते रहेंगे तमाम अन देशों के बावजूद चुनाव होते रहेंगे चुनाव का इस यात्रा से कोई संबंध नहीं है तो हम बार बार आगरह आप लोगों से भी करते हैं कि इस यात्रा को सिर्फ चुनावी चसमे से ना देखा जाए इसका ये कताई मतलब नहीं है कि एक राजनितिक पा का एक पक्ष यह भी होता है कि इस देश के आम आवाम लोगों की जो तकलीफ है उस तकलीफ के लिए भी संघर्स करना राजनितिक दल की जिम्मेवारी होती है तो मैं आप यही आगरह करूंगा कि कि किसी भी चुनावी उठा पटक और जो चहल कदमी है अब लोग सभा चु अब प्रसाशन हटा रहे हैं कि वाजबा के गुंडे हटा रहे हैं या तो जो है देखने का चीज है हमने देखा है कि कई जगह जो है बीजेपी के लोग पोस्टर हटा रहे हैं बीजेपी के लोग पोस्टर फार रहे हैं तो यह कौन लोग हैं कौन पोस्टर हटाए हैं मु कि एमसी के लोग पोस्टर बैनर राहुल कांदी की नया यात्रा के हटा रहे हैं और दूसरी बार आप की बात करें तो आप दूसरे राज जहां भारती जन्ता पार्टिंग की सरकार है वहां तो आप कहा रहे हैं ठीक है यह बंडेटा हो रहा है लेकिन यहां तो इंडिया पारता दो चीज के लिए है मैं फिर से रिटरेट कर देता हूं पहला राहुल जी ने पांच न्याय की बात की है पांच न्याय युवाओं का न्याय भागिदारी का न्याय नारी का न्याय किसान का न्याय और स्रमिक का न्याय इस संबंद में हम आपको जो है जानकारी दे ही है हो सकता है अभी कोई जो है न्यूज ब्रेक हुआ हो और जो है आप उससे जो है जो है जोड़ करके यह सवाल पूछ रहे हो उसमें मैं को यही जवाब देता हूं इंडिया एलाइन्स चुनाव सीट सेरिंग कहां पे जो है कौन सी पार्टी की सरकार है यह अपनी जगह प हिलाफ पांच न्याय को अस्तंभ की तरह निर्मित करके न्याय की पुनरस्थापना करना है कहां पोश्टर फ़ाड़ा गया है कहां जो है कहां जो है यातरा जारी रहे तो मोर्टरबर दो कोशन पुछना चाहरा हूं आपको आप जो है नियाए ज is इस्टेब्लिष करना चाह रहे हैं जिस्टेब्लिष करना चाह रहे हैं लेकिन जो है नाइंटी नाइंटी नाइंटी-इन पॉन के बाद जब से छो एकनोमिक रिफार्म Su प्राइब हरा है और उसके तो बड़े अगले जो है एक्जांपल सामने आ रहे हैं कि चंड जो है हमारे पास जो है बिलियन्स की तादाद बढ़ रही है तो किस तरह से और नियाए कायम करेंगे रिश्ट्विश्ट करेंगे कि इक्वल डिस्टिबिशन की बात कर रहा हूं, रिसोर्सस की बात कर रहा हूं, I am talking about that. पुझरे कल जो महान बिहार में नेता रहे कर पूरी ठाकोर उनको भारत रतन देने की भी बात की है, इसको आप किस तरह से लेते हैं, और नमबर दो, जो देश के अभी हालात हैं, एक और आप कहरा हैं कि पचास फीसिदी से ज़्यादा आबादी हो गई है पिछ्णों की, पा काम दफा पांच एलेक्शन भी उस पर हुए, उसके नतीजे भी आए, तो चूप कहां हो रही है? सबसे पहले तो बड़ा अच्छा प्रशन आपने किया, आज जो है जन्नायक करपूरी ठाकुर जी की जन्म सताबदी दिवस है, और कल सरकार ने उनको भारत रतन देने की, मर्नो परांथ भारत रतन देने की घोशना किया है, हमारी पार्टी ने और स्री राहुल गांधी न इस फैसले का स्वागत किया है, कि बारत सरकार जो उनको भारत रतन देना चाहती है, इसका स्वागत किया है, और साथ ही साथ यह प्रशन उठाया है, कि आप यदि करपूरी ठाकुर जी को सची सर्धानजली देना चाहते हैं, तो करपूरी ठाकुर जी का एक मॉडल है, भा बागीदारी का लागू किया गया बिहार के अंदर और जो पिछडों में भी कमजोर हैं वहां भी जो स्टैटिफिकेशन है उसको सुनिश्चित करने के लिए उनका मॉडल बहुत मशूर है और दूसरे राज्यों में भी अक्सर बिहार के करपूरी मॉडल की बात की जाती है उससे जोड करके ही तो हम लोग यह बात कह रहे हैं कि आप जनगन्ना कराईए हर दस साल में जनगन्ना होता था सरकार जनगन्ना कराने को तयार नहीं है डेटा रिलीज करने को तयार नहीं है 2011 की जनगन्ना है उसका भी रिपोर्ट नहीं जारी कर रही है जो सोश्यो एकोन्मिक डेटा है और अभी बार बार राहुल जी कह रहे हैं कि भागीदारी अगर आपको देना है तो पहले डेटा तो कलेक्ट कर लीजिए पहले डेटा तो पता चले बिमारी कहां है कहां दवा हुए कर पूरी ठाकूर मॉडल से जुड़ी हुई जो सामाजिक न्याय की मांग है सरकार उसको भी लागू करेगी सरकार जो है भागीदारी शुन्षित करने के लिए सब को गिनेगी जातिवाद को समाप्त करेगी भारत को जोड करके रखने का काम करेगी ऐसा हम उम्मीद कर करते हैं और हलाकि billions होता हो दिखाई दीता नहीं है कि भी जेपी जब कोई इस तरह का कारि करती है तो उसका पेपीछे कही न कहीं जो है उसका चुनावी गणित होता है लेकिन हम उन चीजों में नहीं जाना चाहते हैं यह अगर किया गया है यह एक स्वागत योग के कदम है और इसका हम पार्टी की तरफ से स्वागत करते हैं और हमारा यह मानना है कि कोई भी सामाजिक न्याय के जो योद्धा हैं उनको सबसे बड़ा सम्मान यह होगा कि जब हम उनकी विचारों को उनकी राजनीती को उनके संघर्ष को उनके मुद्धों को जो है समाज में लागू करेंगे नमस्कार मैं हूँ एहमर अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें और हाँ सस्क्राइब करना न भूले धन्यवाद